आज हम मानव शरीर और उसमें मौजूद विभिन्न अंगों के बारे में जानने वाले हैं। इसे करने से पहले मुझे आपसे एक सवाल पूछना है। हमारे शरीर में कितनी कोशिकाएँ होती है? क्या आप अनुमान लगा सकते हो? वैसे देखा जाए तो शरीर में लाखों कोशिकाएँ होती हैं। छात्रों, क्या तुम्हें अमीबा, बैक्टीरिया पता है? उनके शरीर में कितनी कोशिकाएँ होती है? अमीबा, बैक्टीरिया जैसे सजीवों में एक ही कोशिका होती है, इसीलिए उन्हें एक कोशिकीय और जिन प्राणियों के शरीर में एक से अधिक कोशिकाएँ होती है उन्हें बहुकोशिकीय कहा जाता है। समस्त जीवित प्राणियों के शरीर में अनेक कार्य होते हैं, जैसे कि वृद्धि, पोषण, श्वसन, परिवहन, प्रजनन आदि। एक कोशिकीय जीवों में ये सारे कार्य एक ही कोशिका के द्वारा किए जाते हैं। किंतु कल्पना कीजिए कि बहुकोशिकीय जीवों में यदि सारी कोशिकाएँ कार्य करने लगेगी तो क्या होगा? उदाहरणार्थ, हृदय बहुत से कार्यों में व्यस्त हैं, जैसे कि रक्त परिसंचरण, श्वसन अथवा फेफड़े उत्सर्जन, सोचना इत्यादि कार्य कर रहे हैं, तो फिर शरीर में बहुत ही संभ्रम और अव्यवस्था होगी। फिर यह बहुकोशिकीय जीव शरीर के विविध कार्य कैसे करते हैं, इसके बारे में सोचिए। सारे जीव कोशिकाओं से बने हैं, इसीलिए कोशिका को जीवित प्राणियों का महत्वपूर्ण रचनात्मक और कार्यात्मक घटक समझा जाता है। कोशिका जीवन का एक रचनात्मक और कार्यात्मक एकक है। एक कोशिकीय जीवों में एक ही कोशिका सारे कार्य करती है, किंतु बहुकोशिकीय जीवों में कार्य विभाजित किया जाता है, अर्थात कार्य का विभाजन। इसका अर्थ यह कि कोशिकाएँ वही कार्य करेगी जो उनसे संबंधित है। उदाहरण के लिए किडनी उत्सर्जन करेगी, फेफड़े श्वसन में सहायता करेंगे, हृदय रक्त खींचेगा आदि। इससे हमारे शरीर में ऊतक का निर्माण होता है। ऊतक पेशियों का ऐसा समूह होता है जिसका एक मूल, एक रचना होती है और जो एक ही कार्य करता है। बहुत सारे ऊतक मिलकर अंगों का निर्माण करते हैं। बहुत अंगों से अंग संस्थाएँ बनती हैं और एक सजीव के अंदर बहुत अंग संस्थान होते हैं। चलिए इस अनुक्रम को देखते हैं। जीव, अंग संस्था, अंग, ऊतक, कोशिका। तो यदि हम कोशिका के स्तर से शुरू करें और सजीव तक जाएँ तो जटिलता और बढ़ती है। मानव शरीर में ऊतकों के चार महत्वपूर्ण प्रकार हैं। एक, उपकला, एपिथेलियम, ये बाहरी और भीतरी आवरण निर्माण करते हैं। दो, संयोजी ऊतक, कनेक्टिव टिश्यूज, जिसमें रक्त, अस्थि का समावेश होता है।
तीन, मांसपेशी। चार, नस ऊतक, जो मस्तिष्क और मेरुदंड में होते हैं। ये चार प्रकार के ऊतक विभिन्न अंगों को जन्म देते हैं, जैसे कि दिमाग, हृदय, फेफड़े, किडनी, उदर, यकृत, आंखें, नाक, कान इत्यादि। ये सब अंग अंग संस्थान बनाते हैं, जैसे कि किडनी, मूत्रवाहिनी, मूत्राशय और मूत्र मार्ग के उत्सर्जन संस्थान बनता है। हृदय, रक्त धमनियां और नसें रक्त परिसंचरण के घटक हैं। सजीवों के लक्षणों को प्रमुख रूप से स्पष्ट करने वाली सभी जीवनावश्यक प्रक्रियाओं को जीवन प्रक्रिया, लाइफ प्रोसेस कहते हैं। छात्रों, कुछ जीवन प्रक्रिया स्वैच्छिक होती है, मतलब हमारी इच्छा के अनुसार ही वो होगी, उदाहरण चलना इत्यादि। जबकि कुछ प्रक्रिया अनैच्छिक होती हैं, जैसे कि हृदय का धड़कना, श्वसन, सोचना इत्यादि। नींद में भी दिमाग का कार्यरत रहना, कोशिका विभाजन, हार्मोन का स्राव, कोशिका अथवा ऊतक की मरम्मत, हृदय धड़कना जारी रहता है। इन सारी जीवन प्रक्रियाओं के लिए शरीर को बड़ी मात्रा में ऊर्जा लगती है। ऊर्जा कोशिका में मौजूद तंतु कणिकाएं निर्माण करती हैं, इसीलिए उन्हें कोशिका का ऊर्जा केंद्र कहा जाता है। इसे कोशिकीय श्वसन कहते हैं। सार। अभी हमने सजीवों के जीवन की प्रक्रियाओं के बारे में बात की। ये प्रक्रियाएं विभिन्न अंग संस्थान करवाते हैं। बहुकोशिकीय प्राणियों में कार्य का विभाजन विभिन्न अंग और अंग संस्थानों का निर्माण करता है। कृति, मानव शरीर के विभिन्न अंग संस्थानों की सूची तैयार कीजिए।